नमस्कार, Vivek Bindra बोल रहा हूं, founder and CEO Bada Business dot com. स्वागत है आपका the Bada Bharat Show में, a tribute to India's global brand ambassadors. ऐसे लोग जो भारत को बड़ा भारत बनाते हैं, उन्हीं की कहानियां हम आप तक पहुंचाते हैं। आज हमने इनवाइट किया है Nambi Narayanan जी को, Former ISRO Scientist. 2019 में इनको पद्म भूषण मिला, लेकिन इसके पीछे 25 साल की लंबी लड़ाई रही है जस्टिस के लिए। ये एक ऐसी मूवी है जिसमें मैं सोचता हूं कि, अ, कहने को तो मसाला बहुत है, sex scandal, spy, rocket science, CBI, legal battle, Pakistan, ये वो, India, सब है, लेकिन मेरे लिए ये एंटरटेनमेंट नहीं, एडुटेनमेंट है। मेरे लिए ये जेम्स बॉन्ड नहीं, पेट्रियाटिक साइंटिस्ट की कहानी है। मेरे लिए ये मलिशियस नहीं, मॉरल है। इग्नोरेंस नहीं, इंटेलिजेंस है। फिक्शन नहीं, रियल है। Madhavan जी, मेरे लिए आज आप, क्षमा चाहता हूं, R. Madhavan नहीं, आज आप हमारे लिए Nambi Narayanan हैं। और आज क्योंकि आप उनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो, और दोनों का मतलब भी तो एक ही है, Madhavan और नारायणन दोनों ही तो विष्णु हैं, दोनों का मतलब भी एक ही है।
क्या बात है।
पहले ये बताइए कि आपने एक ऐसी फिल्म बनाई जिसमें ना हीरोइन है, ना गाने हैं, ना फाइट सीक्वेंस है, और ऐसी मूवी में इतने साल लगा दिए आपने।
विवेक जी नमस्कार। पहले तो मैं आपका बड़ा फैन हूँ। आपका चैनल दुनिया भर में सबसे मशहूर है। You know, आपका चैनल वर्ल्ड रिकॉर्ड होल्ड करता है for being the largest entrepreneur channel on YouTube for entrepreneurs. आपके इतने सारे Guinness book of world records, माफ कीजिए मैं सही कह रहा हूँ, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स आपके हैं।
That's right, that's right.
तो ये तो, ये तो आपकी अचीवमेंट की, अ, जो मतलब तारीफ, अ, जितनी की जाए उतनी कम है। और मैं आपको और आपके पूरे चैनल के व्यूअर्स को बधाई देना चाहता हूँ। And I am sure they are very proud to be part of this family. So congratulations, ये कमाल का अचीवमेंट है। और आप जैसे लोग भी हमारे देश के इंटेलेक्चुअल कैपिटल हैं। इस फिल्म को बनाने का मेरा मकसद यही था कि हमारे देश की इंटेलेक्चुअल कैपिटल बढ़े, और मैं उसका मतलब समझाता हूँ। जैसे आपने शुरुआत में कहा कि ये फिल्म सेक्स स्कैंडल है, केस के बारे में है, पाकिस्तान के बारे में। एक्चुअली दरअसल हमने इन सब चीज़ों को सिर्फ छः या सात मिनट हमारे फिल्म में दिखाया है, और उसकी वजह मैं आपको बताता हूँ कि क्यों हमें इसके बारे में नहीं जानना था। जब मैं डॉक्टर Nambi Narayanan से मिलने गया था उस वक्त मुझे भी यही, यही तुच्छ, मैं कहता हूँ तुच्छ और बहुत ही कमज़ोर इरादे के साथ कि एक, अ, चीप, अ, जेम्स बॉन्ड की फिल्म बनेगी, एक खूबसूरत रॉकेट साइंटिस्ट फ्रॉम इसरो जिसकी अफेयर हो गई थी एक मालदीवियन औरत के साथ, जिसकी वजह से वो इंडियन सीक्रेट्स पाकिस्तान को बेचती है, Rocketry सीक्रेट्स, और उसके बाद उन्हें, अ, जेल में अरेस्ट किया गया और मारा गया और पीटा गया और लगभग जान से मार दिया गया। फिर भी वो बाहर निकले और अपने आप को निर्दोष साबित किया। ये कहानी थी। मुझे कहा ये तो बहुत अच्छा है यार, कर लेते हैं। पर जब मैं उनसे मिला तो मैं दंग रह गया, क्योंकि उनका, उनकी जो तेजस है, उनकी तेवर जो है और उनकी देशभक्ति मैं कहूँगा कितनी इम्पैक्टफुल थी कि मुझे समझ में आ गया कि ये आदमी के साथ सिर्फ ये केस ही नहीं जुड़ा जा सकता। इस आदमी के साथ ये केस जुड़ना मतलब मेरे ख्याल से कुछ, हम कुछ एज अ कंट्री मिस कर रहे हैं। पर ये भी इतने अफसोस में थे, इतने गुस्से में थे, इनके होंठ फड़फड़ा रहे थे, इनके आंखों में आंसू थे और ये कह रहे थे कि ये कैसे कह सकते हैं कि मैं, मैं एक you know treason में, या मैं एक, आ, मैं एक चोर हूँ, या मैंने अपने देश को बेच दिया, मेरे देश के सीक्रेट्स को बेच दिया। और इस बात से वो बहुत प्रभावित ही थे और बहुत ही मतलब अफसोस जता रहे थे। और मैंने कहा सर आप इतना इमोशनल क्यों हो रहे हो? कोर्ट ने तो कह दिया कि आप निर्दोष हैं, you know, आपने तो अपने आप को निर्दोष प्रूव भी कर दिया, वर्डिक्ट भी आ गई है। ये दो हज़ार सत्रह के सत्रह की बात है। और वो कह रहे थे यार तुझे पता है, मुझे पता है और कोर्ट को पता है, पर आप गूगल में जाओ, मेरा नाम डालो और देखो आता क्या है। और बिल्कुल सही कहा उन्होंने, गूगल में जाते ही हमें पता चलता है ISRO spy case Nambi Narayanan. और इस धब्बे के साथ पिछले 24 साल से निर्दोष साबित होने के बावजूद वो जी रहे हैं। और मुझे लगा कि ये बहुत धाकड़ बात है, ये, ये बहुत सही कह रहे हैं। मतलब कोई आपके ऊपर कोई झूठा इल्जाम लगा दे और वो इल्जाम ही आकर आपके साथ चिपक जाए, चाहे आप, चाहे वो सच हो या झूठा, ये गलत बात है। तो मैंने सात महीने के लिए स्क्रिप्ट लिखी इनके इस केस के बारे में। जब मैंने उनको स्क्रिप्ट दिखाया तो उन्होंने कहा कि सही कह रहे हो, पर ये बात जो है ना ये थोड़ा सा गलत है, क्योंकि इस वक्त मैं प्रिंसटन में था, प्रोफेसर क्रॉको के नीचे मैं अपने थीसिस कर रहा था। तो मैंने कहा सर आप प्रिंसटन कब गए? क्योंकि मुझे लगा कि ये क्या बात कर रहे हैं। प्रोफेसर लुइजी क्रॉको जो एक नासा के सर्वश्रेष्ठ साइंटिस्ट हैं, उनका और इनका क्या लेना देना। और फिर जो इन्होंने अपनी, मतलब मैं, मैं मानता हूं कि बड़े कैजुअली अपने अचीवमेंट्स के बारे में बात किया जो उन्होंने हमारे देश के लिए किया है।
मैं माधवन जी जानना चाहता हूँ, एपीजे अब्दुल कलाम को तो हम पोखरा न्यूक्लियर टेस्ट के उस टेस्ट के लिए पीपल्स प्रेसिडेंट के लिए जानते हैं, विक्रम साराभाई को हम लोग इंडियन स्पेस प्रोग्राम के फादर के रूप में जानते हैं। Nambi Narayanan जी की अचीवमेंट क्या थी? कंट्रोवर्सी तो समझ में आती है, कॉन्ट्रीब्यूशंस क्या थे, वो क्या समझ में आए जिस पे आपने इतनी जान लगाई? आपने समय बहुत लगाया इस मूवी पे।
जी, एक्चुअली डॉक्टर अब्दुल कलाम साहब की अचीवमेंट्स के बारे में हम नहीं जानते, हम सिर्फ जानते हैं पोखरण में कि उनका नाम जुड़ा हुआ था, पर एक्चुअली उन्होंने सॉलिड फ्यूल इंजन बनाया। आज India की जो सॉलिड फ्यूल कैपेबिलिटीज है, it is just slightly lesser than US. और इसके कारण अब्दुल कलाम साहब हैं जो उन्होंने सॉलिड फ्यूल इंजन पे उन अपने मतलब पूरा रिसर्च और मतलब टाइम बिता दिया। डॉक्टर Nambi Narayanan की खासियत ये थी कि जिसके बारे में वो बात नहीं कर रहे थे, चाहे वो, जैसे मैं कह रहा हूँ, चाहे वो यूएसएसआर जाना और रशिया में जाकर लोगों को धमका कर वहाँ से अपना इंजन स्मगल करके ले आना जो India के पास आना था, या स्कॉटलैंड, इनकी जो फ्रांस, ये सब जो अचीवमेंट्स है इसके बारे में सिर्फ हम और आप ही नहीं, वो खुद नहीं अपनी किताब में लिखे हुए थे। बताइए, ये होते हैं हमारे देशभक्त, उनको लगता ही नहीं कि ये अचीवमेंट है।
और उन्होंने ऐसे बताया जैसे हम और आप बात करते हैं कि आज घर में क्या बना भाई, दाल चावल पकौड़े बने। तो मैं बात कर रहा हूँ उनसे तो ऐसे हाँ, और वो विकास इंजन भी मैंने ही बनाया था ना। तो मैंने कहा विकास इंजन आपने बनाया था ना का मतलब क्या होता है, विकास इंजन आपने बनाया? कहता हाँ यार वही तो मैंने ही तो इन्वेंट किया है, I am the father of that engine. और मैं बोल रहा हूँ सर उस विकास इंजन की बात कर रहे हो जिसके बगैर इसरो का कोई भी मिशन आज तक नहीं किया गया, ना मंगलयान, ना चंद्रयान, ना ये रिकॉर्ड ब्रेकिंग इंजन, हर चीज में पीएसएलवी यूज किया जाता है, जिसका सबसे इंपॉर्टेंट इंजन है विकास इंजन, तो जिसकी खासियत यह है कि वो आज तक फेल नहीं हुआ, वो इंजन की बात कर रहे हो? कहते हैं हाँ। और इसी वजह से इन्हें पद्म भूषण दिया गया।
पर मैं ये जानना चाहता हूँ, इस मूवी में 24 साल तक देखिए आप जानते हैं Nambi Narayanan जी को गद्दार घोषित करने का बहुत प्रयास किया गया। पहले सीबीआई से क्लीन चिट मिला, मैं उस पर भी आता हूँ आपके पास। मेरे मन में एक प्रश्न तो आता है, मूवी मैंने देखी नहीं है अभी, मैं देखूंगा। जो उनको गद्दार घोषित करने का प्रयास किया, इसका फायदा हो किसको रहा था, क्यों किया जा रहा था ये?
1994 में सैटेलाइट लॉन्च मार्केट शुरू हुआ था। इस सैटेलाइट लॉन्च मार्केट में ट्रिलियन डॉलर मार्केट का ये बिजनेस था, जहां पे हर देश चाह रहा था कि अपना सैटेलाइट जो है वो अंतरिक्ष में जाए, यानी कि उनके कंट्री में भी टेलीविजन सैटेलाइट्स हों, वॉच डॉग सैटेलाइट्स हों, सिक्योरिटी सैटेलाइट्स हों, हेल्थ सैटेलाइट्स हों, नेविगेशनल सैटेलाइट्स हों, मतलब है, मतलब मैं कह रहा हूँ कि weather satellites, not health, weather satellites हों। सब कंट्री के पास सैटेलाइट्स तो थे, लेकिन उन्हें अंतरिक्ष तक पहुंचाने वाला जो ऊबर की जरूरत थी वो बहुत लोगों के पास नहीं था। वो कैपेबिलिटी, क्षमता सिर्फ अमेरिका के पास था, फ्रांस के पास था, और Nambi Narayanan इसरो को भी उस क्षमता के लायक बनाना चाह रहे थे। हमारे पास सबसे लायक सॉलिड और लिक्विड फ्यूल इंजन थे, हमारे पास क्रायोजेनिक इंजन नहीं था जो जो ज़रूरत था उसको स्पेस में पोजीशन करने के लिए, जिसकी वजह से उन्होंने रशिया से ये क्रायोजेनिक इंजन मंगवाए थे, the K B T one engine, जो India को प्रॉमिस किए गए थे। लेकिन उस वक्त यूएसएसआर टूट कर सब कुछ बिखर रहा था और कई साजिशों की वजह से, मैं कहूँगा कि पिक्चर आप देखिए तो आपको समझ में आएगा, कई साजिशों की वजह से India को वो इंजन नहीं दिया जा रहा था, क्योंकि वो नहीं चाह रहे थे कि India इसमें कम्पीट करे, क्योंकि कॉस्ट वाइज जो हंड्रेड्स ऑफ मिलियंस में लोग पैसे मांग रहे थे सैटेलाइट्स को अंतरिक्ष में पहुंचाने के लिए, वहाँ 70-60 मिलियन के आसपास में Nambi Narayanan साहब करने को पूरी कोशिश कर रहे थे।
तो कई लोग थे जो इस भारत को आगे नहीं आने दे रहे थे। आपकी बात सुन के लग रहा है कुछ विदेशी ताकतें थी इसके पीछे,
यकीनन, यकीनन हर कोई,
तो उनको फायदा हो रहा था कि Nambi Narayanan को पीछे धकेल के।
ये तो, ये तो मतलब जाहिर है, और हर एक देश को अपने अपने भलाई के लिए जो कुछ भी करना चाहिए वो करना ज़रूरी है, और उनको वो सारी एफर्ट्स मुबारक हो, लेकिन India को भी ये चीज़ें करनी चाहिए।
माधवन जी, आपने Nambi Narayanan जी का जीवन जिया है पिछले कुछ सालों में। मैं थोड़ा मेरी रिसर्च टीम को बधाई दूंगा, उन्होंने काफ़ी रिसर्च करी और बताया कि आपने अपना वज़न कम कराया, आपने वज़न बढ़ाया, आपने बहुत मेहनत करी, आपने आप प्रोड्यूसर बने, डायरेक्टर बने, एक्टर बने, जीवन अब 4-5 साल आपने खूब तपस्या करी।
आपने बहुत अच्छी मेहनत करी, पर क्योंकि आज आप Nambi Narayanan ही है मेरे लिए, तो मैं आपसे एक दो प्रश्न और करूंगा, थोड़े से कड़वे भी अगर आप अलाउ करें। मैंने सुना कि जो क्रायोजेनिक इंजन की आपने बात करी, इसको वो रशिया से स्मगल करके लेके आए थे, तो क्या वो एक मिशनरी और डेयरिंग साइंटिस्ट थे या विकेड और क्लेवर साइंटिस्ट थे?
मुझे लगता है कि एक देशभक्त में जो क्वालिटीज़ होनी चाहिए वो सारे थे उन पे, और कुछ अवगुण जो हैं आम आदमी पे अगर हम देखेंगे, पर जब वो देशभक्त में होता है ना तो वो अवगुण नहीं रहता है। एंड I think इसका क्लियर एग्जाम्पल Nambi Narayanan साहब हैं।
इस पाँच साल की कड़ी मेहनत पे नाम्बी सर की लाइफ का निचोड़ आपको क्या समझ आया? आपने बताया कि वो एक स्ट्रीट स्मार्ट साइंटिस्ट भी थे। एक जगह आपने बोला कि वो थोड़ा बेरहम भी थे और उनके कैरेक्टर में कुछ छोटे मोटे फ्लॉज भी थे। ये भी दिखाया गया कि हनी ट्रैप होने का इल्जाम उन पर लगा, तो ये भी सच्चाई है कि भाई जहां आग होती है धुआं वहीं उठता है, तो ये कहावत सटीक तो नहीं बैठ रही है कहीं? मैं ये सब सुनते हैं, justice delayed is justice denied. मेरे लिए अगर मैं होता उनकी जगह और अपने आप को देखूं, मैं करियर खत्म, समाज में इज्जत खत्म, रॉकेट साइंस का सपना खत्म, जिंदगी जीने का मकसद खत्म, और आखिर में उनके हाथ में पद्म भूषण दे दिया गया। जाहिर सी बात है वो इससे खुश नहीं होंगे। आपकी इस मूवी के कंट्रीब्यूशन से अब कुछ रिजल्ट आना चाहिए। फिर भी मेरा आपसे प्रश्न है, आज वो कैसा महसूस करते हैं पद्म भूषण लेने के बाद?
ये जो रिकग्निशन होता है किसी गवर्नमेंट से कि भाई हाँ, मतलब आपके साथ जो हुआ वो बुरा हुआ और हम आपको पद्म भूषण दे रहे हैं, the third highest you know civilian award, इससे तो जाहिर है कि वो बहुत खुश हैं, बहुत उनको अच्छा लगता है। फिर भी उनका एक ही कहना है कि अगर मैं निर्दोष हूँ तो कसूरवार कौन है, और इसका जवाब जब तक नहीं मिलेगा तब तक ये शक तो रहेगा ही कि भाई इन्होंने मैनिपुलेट करके बाहर निकला या नहीं। और आज जो हो रहा है हमारे देश में, आज आज ही के दिन जो हो रहा है, जो अरेस्ट हो रहे हैं, इससे शायद ये साबित हो जाए कि कसूरवार कौन है। तो आ, वो उनकी मानसिक स्थिति जो है इस वक्त बहुत वो खुशी है, वो खुश है, वो एक्साइटेड है, वो देख, लोग देख, देखना चाहते हैं कि लोग इस पिक्चर के बारे में क्या कहते हैं और उनके अचीवमेंट्स के बारे में जानकारी लोगों को मिलेगी।
मिलेगी और बहुत लोग इंस्पायर भी होंगे। पर एक बात है, मेरी रिसर्च टीम ने मुझे बताया कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपने बताया कि वो एक स्ट्रीट स्मार्ट साइंटिस्ट भी थे। एक जगह आपने बोला कि वो थोड़ा बेरहम भी थे और उनके कैरेक्टर में कुछ छोटे मोटे फ्लॉज भी थे।
वो बहुत बड़े फ्लॉज थे।
अच्छा, ये भी दिखाया गया कि हनी ट्रैप होने का इल्जाम उन पर लगा और देखने में इतने स्मार्ट, इतने खूबसूरत कि उनको हॉलीवुड के एक्टर्स के साथ कंपेयर किया जाता था। अब गॉसिप का काम क्या है, दो और दो चार करना, मौका मिलना। तो ये भी सच्चाई है कि भाई जहां आग होती है धुआं वहीं उठता है, तो ये कहावत सटीक तो नहीं बैठ रही है कहीं?
नहीं, मतलब हम इंडस्ट्री में हैं, फिल्म इंडस्ट्री में हैं, और हम आपको बता दें कि ऐसे कई चीज़ें हमने सुनी हैं जिसमें कहीं दूर दूर तक सच्चाई नहीं है, पर हवा आग तो ये तो इसके कहने के मतलब ये थोड़ी हो जाता है कि जो भी कुछ कहा जाए उसमें थोड़ी बहुत सच्चाई होगी। भाई साहब सच तो ये है, मैं आपको बता रहा हूँ एग्जाम्पल के लिए, छः सात साल पहले एक किसी प्रेस मीटिंग के दौरान आ, मुझे किसी ने आंध्र प्रदेश में पूछा था कि माधवन जी आपने सात इंडियन लैंग्वेजेस में पिक्चरें की हैं, तो आप एक ऐसे एक्टर हो जो सिर्फ यही हैच हासिल कर पाएँ, तो आपको कैसा लगता है सात लैंग्वेजेस में काम कर कर? और मैंने उस मैडम से कहा कि देखिए ये सच बात नहीं है, मैंने सिर्फ तमिल और हिंदी में फिल्में की हैं, एक आध फिल्म मलयालम में किया है और एक तेलुगु फिल्म में किया है, लेकिन सात इंडियन लैंग्वेजेस मुझे नहीं आती है, ना ही मैंने किया है। पर मेरा जवाब नहीं उठाया गया एल्गोरिदम से। वो जब सवाल पूछा गया गूगल में, वो मेरा विकीपीडिया का हिस्सा बन गया। तब से लेकर आज तक मुझे लोग पूछते हैं कि आपने सात लैंग्वेज में पिक्चरें की है तो आपको कैसा लगता है। तो ये बात में कहाँ से आ गया ना कहाँ से धुआं है, ये तो एल्गोरिदम का क्या हुआ मजाक है। हाँ, मतलब दूर दूर तक नहीं सच है भाई। हमने तो सीबीआई में तो अब ये भी प्रूव कर दिया कि ये दोनों एक ही शहर में एक वक्त में थे ही नहीं, तो फिर कैसे कैसी आग कै, मतलब किसी कंट्री को अगर अनस्टेबल करना हो ना तो ऐसे अफवाह फैला के उसके पूरे प्रजा को हमेशा एक स्टेट ऑफ अनरेस्ट में रखिए, अपने आप कंट्री टूट जाएगी।
माधवन जी, एक निचोड़ एक निचोड़ के ऊपर प्रश्न पूछना चाहता हूँ। थोड़ा जल्दी मैं चल रहा हूँ क्योंकि मेरे पास प्रश्न बहुत हैं और कम समय में ज़्यादा कंटेंट देना पसंद करता हूँ।
जी।
कहते हैं कि दूध से निकलती है मलाई, मलाई से निकलता है मक्खन, मक्खन से निकलता है घी, वो है दूध का असली निचोड़।
जी।
इस पाँच साल की कड़ी मेहनत में नाम्बी सर की लाइफ का निचोड़ आपको क्या समझ आया?
कि सच्चे देशभक्त वो होते हैं जिनको पता है कि हर जो वो काम कर रहे हैं हर रोज़ अपने जान को जोखिम में डालकर, और इसके बावजूद उनके बारे में कोई गुण नहीं गाएगा, उनके बारे में किसी को कुछ नहीं पता रहेगा, उनके शायद फैमिली को सैक्रिफाइस करना पड़े, उनके लाइफ के प्लेजर्स को सैक्रिफाइस करना पड़े, इसके बावजूद कोई सड़क उनके नाम का नहीं होगा या उनके कंट्रीब्यूशन के बारे में कोई नहीं बात करेगा, इसके बावजूद पूरे दिल लगाकर वो अपने देश के लिए सेवा करते हैं और ऐसे लोगों को सराहना चाहिए। ये है मेरे फिल्म की घी।
माधवन जी, ये जो आपने उनकी तारीफ करी, तो बहुत कंट्रीब्यूशन रहे। विक्रम साराभाई जी ने उन्हें काफ़ी पहले पहचान लिया था उनका पोटेंशियल, और यूएस में प्रिंसटन जहाँ की आपने बात करी, उन्होंने उनको रेकमेंड भी किया पढ़ने के लिए। और वो आ, मैं ये जानता हूँ कि 10 महीने में उन्होंने वो पढ़ाई ख़त्म करी, सो करने में कई सालों लग जाते हैं। ये पोटेंशियल उनमें बहुत था, ये बात सही, लेकिन तारीफ आज आपकी भी करना चाहता हूँ। आपने जो अपने इसमें जो बहुत मेहनत करी, तपस्या, छः साल में फिल्म बनाई, साठ दिनों में बन जाती है। मैं आज आपकी तारीफ इस बात पे करना चाहता हूँ कि आठ देशों में जा करके आपने खूब पैसा खर्च करके, नॉर्मली एक देश में शूट करके मूवी बन जाती है, आपने तीन भाषाओं में काम किया और प्रोस्थेटिक जिसका इस्तेमाल किया जाता है सब बदलने के लिए, आपने रियलिटी के नज़दीक काम किया। अब आपने अपने दांतों का भी काफ़ी ऑल्ट्रेशन कराया, उस पर भी आपने अपने बॉडी पे, फिटनेस पे, वेट पे, सब पे काम किया। मैं उनतीस साल से उनासी साल तक, यानी कि 29 टू 79 इयर्स की एज को आपने वहाँ पे डिस्प्ले किया। एक्सट्रीम बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन आपने दिखाया। इतना क्लोज आप इस कैरेक्टर के लिए रहे वहाँ पे, कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका?
भाई साहब मैं सच बता रहा हूँ, मैं मतलब तारीफ नहीं करना चाह रहा, लेकिन जो सैक्रिफाइस डॉक्टर Nambi Narayanan ने हमारे देश के लिए की है ना, उसके सामने सिर्फ मैंने ही नहीं लेकिन पूरे यूनिट ने पिछले छः साल से जो काम किया है, दैट इज़ नथिंग.
इनफैक्ट मैं आपको कह दूं कि पिछले दो साल से ड्यूरिंग कोविड मैंने अपनी टीम को पैसे तक नहीं दे पाया, क्योंकि इतनी बजट वाली, बड़ी बजट वाली फिल्म है नहीं। पर आज भी ये हमारे साथ जुड़े हुए हैं, हर कोई फ्री में काम कर रहा है। वो सिर्फ इसलिए क्योंकि हमको सब लगता है कि डॉक्टर Nambi Narayanan जी के बारे में दुनिया में लोगों को पता करना बहुत ज़रूरी है, उनको जानना बहुत ज़रूरी है। तो इस ये पैशन जब होता है ना किसी के साथ, हमारे टीम के जो डेढ़ सौ लोग हैं, जब वो सब मिलकर एक ही गाना गाना चाहते हैं तो वो आवाज़ ना दूर दूर तक पहुंचेगी, मुझे इसका पूरा यकीन है।
दिल भर गया प्रसन्नता से और आपके लिए और आपकी खास तौर से टीम के लिए अप्रिसिएशन से आपके डेढ़ सौ लोगों को भी मैं बधाई दूंगा। आप की थोड़ी एक पर्सनल तारीफ अगर करूं, आप अलाउ करें, आप एक अच्छे एक्टर होने के साथ एक अच्छे पिता भी हैं। वेदांत ने, आपके बेटे ने अभी एक गोल्ड मेडल जीता है स्विमिंग में, और उसी के लिए आप दुबई भी शिफ्ट हुए और ट्रेनिंग उसकी अच्छे से हो सके। आपकी पेरेंटिंग का इसमें लाजवाब पेरेंटिंग रही है। इसके लिए मैं आपको एक गुड न्यूज़ भी दे देता हूँ, आपसे इंस्पायर्ड होकर के हम अपने दसवें वर्ल्ड रिकॉर्ड की तैयारी कर रहे हैं। दस जुलाई को हम अपने सारे व्यूअर्स को भी बता देते हैं, आर्ट ऑफ पेरेंटिंग पे एक फ्री वेबिनार करने जा रहे हैं पूरे देश पूरी दुनिया के लिए, आर्ट ऑफ पेरेंटिंग पे, और उसमें मैं पच्चीस स्ट्रैटेजीज बताऊंगा आर्ट ऑफ पेरेंटिंग पे। और हम पेरेंटिंग पे हमारे लिए यहाँ पे एक आदर्श पिता हमारे सामने मौजूद हैं, R. Madhavan, जिन्होंने अपने बेटे वेदांत को वो जो गोल्ड मेडल दिलाने के लिए दुबई तक जाकर के शिफ्ट हुए। और ये दस जुलाई को कर रहा हूँ, बारह बजे से डेढ़ बजे तक, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है सबके लिए। बहरहाल आज बात Nambi Narayanan जी की है। दो छोटे से प्रश्न और। हिंदुस्तान में हर साल लगभग दो हज़ार फिल्में बनती हैं, क्राइम पे, थ्रिलर पे, ड्रामा पे, लव स्टोरी पे, हॉरर पे, मसाला पे, सब बनता है। साइंस टेक्नोलॉजी में मैंने लगभग तीन चीज़ें मुझे याद आती है, एक मिशन मंगल, एक रॉकेट बॉयज, एक वेब सीरीज आई थी, एक परमाणु। साइंस के ऊपर फिल्म बनाना आपने बनाया, बहुत मेहनत किया, क्या लगता है ये फाइनेंशियल रिस्क है जो लोग इसमें नहीं इन्वॉल्व होना चाहते?
नहीं, फाइनेंशियल रिस्क नहीं है, हमारी फितरत उस ओर जाती नहीं है। मतलब जब हॉलीवुड मतलब वेस्टर्न्स और ब्रॉडवे शोज और रोमांटिक फिल्में बना रहा था, तब स्टीवन स्पीलबर्ग आए, उन्होंने दिशा बदल दी, और उस दिशा बदलने की वजह से हमको आज भी लगता है कि अमेरिका सबसे पावरफुल कंट्री है, जहां सिर्फ अमेरिकन हम पूरे देश को बचा सकते हैं, पूरे दुनिया को बचा सकते हैं। और इस इस अटेम्प्ट के लिए उनको बधाई देनी चाहिए, because they completely market the image of America like that. हमारे यहाँ उस डायरेक्शन में कोई गया ही नहीं। हम हम सिर्फ फ्रीडम स्ट्रगल और मुगल इसके बारे में बात कर रहे थे, और जो सैक्रिफाइस हमारे शूरवीरों ने किया है उसके मतलब वो सराखों पे मतलब उसका we have to bow our heads to that. पर एक और क्षेत्र है जहां हम बहुत ही माहिर हैं, आज भी दुनिया में सबसे ज़्यादा माहिर हैं, which is technology, IT, engineering as well as space travel and interplanetary travel. पर उसके बारे में हम पिक्चर इसलिए नहीं बना पाते क्योंकि nobody is inclined like that. और you know जब अमेरिका बनाता है कोई फिल्म लाइक स्टीव जॉब या इंटरस्टेलर या अपोलो थर्टीन, तो हम तुरंत मान लेते हैं कि वो बिल्कुल सही कहानी है, बिल्कुल करेक्ट है। पर हमें भी यहाँ बनाना चाहिए सुंदर पिचाई, सत्य नडेला, आर्यभट्टा और you know Rajaraja Cholan पर। मुझे लगता है कि ये लोग कमाल के टेक्नीशियंस रहे हैं, कमाल के इंजीनियर्स रहे हैं, और आज भी चाहे वो वेब थ्री पॉइंट हो या you know metaverse हो, कितने हमारे इंडियन इंजीनियर्स इस पे लगे हुए हैं और कितने लोग <laughs> दुनिया को बदल रहे हैं, इंटरनेट को पूरी हुलिया बदलना चाह रहे हैं। आज वो 15-16 बिलियन डॉलर के वर्थ हो गए हैं, पर उनके बारे में हम नहीं जानते, you know. और ये जानना बहुत ज़रूरी है और ये जानने के लिए मुझे लगता है कि फिल्म इंडस्ट्री के लोगों को भी रिसर्च करना चाहिए। हमारे ऑडियंस की जो इंटेलिजेंस लेवल बढ़ गई है उससे ज़्यादा हम जाएंगे तब जाके उनसे हमें आदर मिलेगा, रिस्पेक्ट मिलेगा, एस्पिरेशन मिलेगा। तो that is what I am trying to do.
बहुत खूब। Nambi Narayanan, सबको मैं बता दूं, ये वो व्यक्ति है जिनको नासा में, जिनको यूएस में पैसे की बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ मिली, काम की अपॉर्चुनिटी मिली। इन्होंने पैसे के बदले भारत को चुना है और ऐसे Nambi Narayanan की कहानी आपके सामने लेकर के आ रहे हैं माधवन, जिन्होंने R. Madhavan, जिन्होंने बहुत तपस्या की, इसके पीछे बहुत मेहनत करी। अब मैं आपसे आखिरी एक छोटा सा स्टेटमेंट चाहूँगा कि आपसे रिक्वेस्ट करूँगा, आप बताएं लोगों को कि फिल्म कब देखेंगे, कहाँ देखेंगे और क्यों देखेंगे।
आपकी फिल्म ये रिलीज हो रही है जुलाई 1 तारीख को, हर एक भाषा में, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा और हिंदी और इंग्लिश, नज़दीकी थिएटरों में जाके फिल्म देखिए, पता चलेगा कि हमारे हमारे शूरवीर किस किस रूप और रंग में आते हैं हमारे सामने, और हमारे देशभक्तों का ख्याल रखना, उनके सुरक्षित रखना और उनका गुण गाना कितना ज़रूरी है।
माधवन जी, मैं इतना कह सकता हूं कि मैं सिनेमा हॉल बिल्कुल नहीं जाता, पर आपकी ये मूवी देखने के लिए ज़रूर जाऊंगा और लोगों को इंस्पायर करूंगा कि वो ज़रूर जाएं। तो बाकी सब दर्शकों से कहूंगा कि Nambi Narayanan जी को आपसे मिलवाना था, इसीलिए R. Madhavan जी को बड़ा भारत में बुलाना था। Nambi Narayanan ये डिजर्व करते हैं हमारे देश का की तरफ से उनका सारा ऑनर, उनकी रिस्पेक्ट, लोगों का प्यार और एक ट्रू पेट्रियट का रियल टैग वो डिजर्व करते हैं इसके लिए। और मैं आप सबसे कहूँगा कि कमेंट करिए, नीचे आकर के बताइए Nambi Narayanan जी को के बारे में आपने सुना, अगले एपिसोड में किसके बारे में सुनना चाहते हैं। बस थोड़ा सा इंतजार। बड़ा भारत ये वो शो है जहां पे लोग दूसरों को इंस्पायर करते हैं to do more, to be more, to achieve more. थोड़ा सा इंतजार, आ गया अगला बुधवार। कमेंट बॉक्स में बताते रहिए किससे आप अगले हफ्ते मिलना चाहेंगे। आज मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि आप माधवन जी को, R. Madhavan जी को विशेष रूप से नीचे कमेंट बॉक्स में धन्यवाद करें, इस वीडियो को सब तक पहुंचाएं और एक तारीख को इस मूवी को देखने जाएं और आकर के अपने फीडबैक जरूर दीजिए। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए, वर्ल्ड के नंबर वन एंटरप्रेन्योरियल यूट्यूब चैनल पर आने के लिए, इस वीडियो को सब तक पहुंचाने के लिए आप सबका हृदय की गहराई से प्रेमपूर्वक बहुत बहुत धन्यवाद। माधवन जी, आपका विशेष रूप से धन्यवाद।
विवेक जी, आप भी बिल्कुल इंस्पिरेशनल हैं। हमें पता है कि आपकी तबीयत ख़राब है, इसके बावजूद इस वक्त आपने इंटरव्यू किया और आप कह रहे हैं कि आप थिएटर जाकर देखेंगे, आपने दिल छू लिया। I am very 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 touched. I want to wish you और आपके सारे दर्शकों को ऑल द वेरी बेस्ट। इस चैनल से जो अच्छा है, जो भला आप कर रहे हैं हमारे देश के लिए, हमारे इंडियंस के लिए वर्ल्ड वाइड, उसके लिए आपको बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूँ। I am very touched और मैं चाहूँगा कि मेरे सारे फॉलोअर्स भी आपके चैनल पे आएँ और देखें और पूरी तरह आपको और आपके एफर्ट्स को प्रमोट करें और प्रोत्साहित करें। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद।
बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद। धन्यवाद।
आप एक वेल टू डू फैमिली से थे, वेल टू डू फैमिली से थे तो बीस पच्चीस तीस लाख रुपए लेके रिटेल आउटलेट शुरू कर सकते थे। चाय का ठेला क्यों खोला आपने? क्या बनना चाहते हो, यूनिकॉर्न साढ़े सात हज़ार करोड़ की कंपनी या साढ़े सात मिलियन यूट्यूबर यूट्यूब फॉलोअर्स? दोनों में पहले क्या पसंद करेंगे? क्या लगता है एक और चाय वाला देश में पॉलिटिक्स में आ सकता है?